शिव महापुराण की जो कथा है भगवान शंकर का जो संबाद है भगवान शंकर को जो जानना है हमको भगवान शंकर को जो पहचानना है हमको ये हमको भगवान शिव के पास जाने का थोड़ा सा मार्ग बदल देता थोड़ा सा पत बदल देता मेने तेरे ही बरों से ओ बाबा तेरे ही बरों से हवा बिच उड़ती चमांदी बाबा डूर अटो छटी नामे में कटी चावर की बोले में तेरी पतन शंभू में तेरी पतन भागवान शिव की कथा करें जिश्व महा पुरान को अपन श्रवन करने के लिए बेटें हैं चोवीस अजार शलोकों का एक आपार समुद्र है और इन चोवीस अजार शलोक के आपार समुद्र में भगवान शंकर की उस अनूठी यात्रा में अपन सब सफर करें और उस यात्रा का जो सुख है उस यात्रा का जो आनंद है वो अपने आप में अभीरल आनंद है कथा कह रही है देवराज नाम का एक ब्राह्मन है जो अपने कर्म से बंचित है वो अपने कर्म से बंचित रहा है ब्राह्मन कुल में जन्म लेने के बाद ब्राह्मन कर्म को नहीं कर पाया ब्राह्मन कुल में जन्म लेने के बाद वो ब्राह्मन कर्म से बंचित रह गए ये जरूरी नहीं है कि ब्रहमन बनने के बाद आप कर्मकांड करें ब्रहमन बनने के बाद आप किसी मंदिर को समा लें या ब्रहमन बनने के बाद आप किसी मंदिर में पूजन अर्चना करें ब्रहमन बनने के बाद में ये जरूरी है कि हम बन सके उतना किसी ना किसी को अच्छा फल परदान करें भगवत भजन परदान करें राम नाम, कृष्ण नाम, शिव नाम परदान करें जितना बन सके हम अच्छा देने का प्रयास करें क्योंकि ब्रहमन मार्ग दर्शक्त भी होते हैं पर देवराज नाम का जो ब्रहमन था इसने एक गलती करी और वो गलती बड़ी विचित्र थी खुद के लिए अगर थोड़ा वो जो कमा रहा था खुद के लिए ला रहा था वो खुद का जो लेकर आ रहा था उसमें तो उसको सुख मिल रहा था पर जब वो गलत संगत में पढ़ गया वैशावर्ती में, जुए में, मानसहार में, मदिरापान में गलत गलत जगहा पर जब वो पढ़ गया तब उसको धन की अधिक जरूवत पढ़ने लगी और जब धन की अधिक जरुवत पढ़ने लगी तो वो धन लाने के लिए आतुर हुआ अच्छा पहले भी कथा में काच फिर कर रहे हैं आप लोगों से पेट भरने की जवाबदारी मेरे भोले नाजी की है क्योंकि जन्म उसने दिया है तो मरतिव वो देगा और पेट उसने दिया है तो भरेगा भी वही पेट भरने की जवाबदारी देवादी देव महादेव की है पर तुमारे घर की पेटी भरने की जवाबदारी देवादी देवादी देव महादेव की नहीं अब पेटी अगर तुम्हें भरना है तो तुम अपने हिसाफ से बर स थोड़ा चल करकर, थोड़ी भैमानी करकर, थोड़ा कपट करकर, कोई थोड़ी बहुत निंदा आदिक करकर, थोड़ी बहुत किसी की परसंसा करकर, थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं, किसी ना किसी रूप में पेटी अगर बनना हूँ तो बात दूसरी है कि आप पेटी बनना चाहते हो पर पेट उसने दिया है तो बरने वाला भी वही है देवराज स्वयम जब तक कमाता था खुद के लिए कमाता था और इमानदारी से कमाता था पर जब वेश्या व्रकिती में पढ़ने लगा गलत काम में पढ़ने लगा तो उसको धन की दुखनी जरूरत पड़ने लगए और धन की जब उसको दुखनी जरूरत पढ़ी तब उसने चोरी करना प्रारम करा तब उसने चोरी करना प्रारम करा अब वो चोरी कर अब वो द्धन को चुरा कर ला रहा है अब वो द्धन को कहीं गलत जगा से एक अगरित करने का प्रयास कर दो शिव महापुरान की पथा एक बार तोर करती है आपके भरण पोशन की जवाबदारी महादेव की है तो आपकी संग में अगर आपकी धर्म पत्मी जुड़ी है तो उसकी भी जवाबदारी महादेव की है बच्चे जुड़े हैं बच्चों की भी जवाबदारी महादेव की है माता पिता जुड़े हैं माता पिता की जवाबदारी भी महादेव की है पर इसके अलावा अगर आप फिर किसी अन्य नारी के चकर में अगर पढ़ते हो फिर कहीं तुम जूए में कहीं मान सहार में कहीं मदरापान में कहीं वैश्या वरती में अगर आप फिर पढ़ते हो फिर जबाबदारी बोले नात की खतम हो जाते हैं आप, आपके बच्चे, आपका परिवार, आपकी पत्नी, आपके पुत्र और आपके माता-पिता, बेहन, भाई, कुटुम्बक की जबाबदारी महादेव की है पर तुम उस असद्धन को गलत जगापर लगाना पारारम कर दिये, उसने दिया था पेट भरने के लिए, उसने दिया था बच्चों की सिक्षा के लिए, उसने दिया था, होते हैं कई लोग, अभी कहीं न कहीं लोगों को कुछ, गवर्मेंट से या परिशासन से कोई आप सरकार ने तो पेसा दिया था आपको की इस कारे में लगा लेगा अब तुमने लगा दिया दूसरे कारे में लगा या तो परशासन अगली बार आपको कुछ देगा कया अरे बोलो तो जम कैं नहीं देगा कrophy unterstüt को मालूम est को दिया था मैंने इस चीज के लिए और इसने लगा दिया दूसरी चीज अगली वर्वनी दे अब नेत्र काई के लिए थे भगवान में वो भगवान में परसासन से कम नहीं हो काई के लिए थे उसने इन नेत्रों से क्या करना भगवान का बोलो बोलो जमके बोलो दर्षन कर इन नेत्र हो से दर्षन करिये इन नेत्रों से उसे पो ति पुरान पढ़िये श्युमहापुराण रमयंन भागवत गीटा इसका समरण परिये अब तुमने इस बार तो इस नेत्रों को भगवान में लगाया ही नहीं अब पैसा दिया था मकान बनाने के लिए पैसा दिया था खेती के लिए पैसा दिया था लोन लिया था मकान के लिए और मालूम पड़े बेंक वाले बाद में आये तो मालूम पड़े गलत जगा पर गलत जगा पर लगाया बर्वाद हो गए बर्वाद हो गए तो अगली बार पर पर सासन ने तुमको वो पैसा नहीं दिया साब अगली बार दिया था इसने काम में नहीं लगाया अगली बार दिया था इसने सही जगा नहीं लगाया तो अपकी बार उसने देना बन कर दो, उसने देना बन कर दो, बस यही शुमापुरान की कता कर रही है, यही भगवान संकर का गुणगान कर रहा है, एक बार उसने देख लिया नेत्र देकर, कि इसने नेत्र सही जगा लगाया कि नहीं लगाया, अगर एक बार इसने नेत्र सही जगा नहीं लगाया, फि अगली बार तुम तैयारी करकर मेठो की नेत्र श्रवन दिया था कता सुनने के लिए एक बार दिया और सही नहीं गया यहाथ दिये थे भगवान की भक्ती करने के लिए सेवा करने के लिए कोई बुजुर्ग है कोई गरीब है कोई किसी रूप में तकलीफ में है कहीं भजन हो रहा हो तो इससे सेवा करना पर हाथ भी सेवा में नहीं लगे तो वो भी चले गए पाउं दिये थे भगवत भजन के लिए हमारे मालवा के संत श्री नागर जी महराज गड़ा सुन्दर है थे हाथ दिये रे तुने दाता बन के कभी नहीं दान कियो दयालू मेने अवगुन बहुत कियो नेत्र दिये रे तुने दाता बन के कभी नहीं दाता बन के कभी नहीं दरश कियो दयालू मेने अवगुन बहुत कियो फिर संसार सागर में आने के बाद में ने करा कि आए जब इतना सुंदर शरीर दिया और शरीर का मिनने सद़ब्योग नहीं करा पिर संसार सागर में आकर मैंने किया किया तो संसार सागर में आने के बाद मिनने एक काम किया कि कोचा कोचा-चा कादी कादी ज् Ear cannabis और दस को वेह सखियो दयालू मैंने अवकुन दहों देखियो। इस संसार सागर में आने के बाद में इस संसार सागर में आने के बाद मेने के वल एक कामकरा 10 को 20 केसे करा जाए उसको सोचा उसका विचार किया गया। कि ब्लड की जाच कराने पर मालूम पड़ जाता है कि बिमारी कुन सी है और कथा कराने से मालूम पड़ जाता है कि भक्त कितने है ब्लड की जाच कराने से बिमारी का पता चल जाता है और शुम महापुरान की कथा करवाने से राम कथा कृष्ण कथा भगवान की अविरल बक्ती की कथा कराने से यह पता चल जाता है कि इसके हिर्दाएं में भाव कितना है, इसके हिर्दाएं में इसकी चित्वर्ती में परमात्मा का भजन कितना है, आपको दिखेगा, साथ दिन आप भी यही हो, हम भी यही है, कई-कई ऐसे हैं, साथ दिन, सुबहा, साथ बजे से, छे बजे से यहां जगा समाल कर बेठे रह खुर्ण करेंगे एक बजेगी तब 10 मिनिट पहले घर से निकलेंगे चार पांच को दरवाजे परीजान करेंगे आट दसर्ण को रष्टे में परिशान करेंगे तब अपनी गारी बढ़ाते हुए ठोके हुए फ्रिशान करते हुए् प्रशाशन के को पुलीस प्रशासन के हों चाहिए जो सेवा कर रहे हैं उनको पचास बार अपनी दवयबदारी दिखाकर तब जाकर अंदर जाके बेठेंगे कभी इनके जैसा तब करकर देखो पाच बज़े से छे बज़े से साथ साथ बज़े से जरा देखो बेतुल वालों के लिए कथा नहीं है हम कहेंगे बेतुल वाले अगर कथा के पंडाल में नहीं आ सकते हैं तो एक बार रात को आकर इन भोले नाथ के भक्तों का दर्शन करकर जाना कि इनका भाव कितना शुद्थ है यह दिखावे से नहीं आते यह केवल दो रोटी मिलेगी पड़े रहेंगे नीवी मिली तो भी आपसे कहने नहीं जाएंगे कि हमको भूके हैं यह भोजन आपको हर दो तिन घंटे में कुछ चाहिए यह सुबेरे साथ बजे से जगा समाल कर बेटते हैं रात तक केवल साथ ब बेटे क्योंकि दूसरा महापास में बेटा है तो लेड़ भी नहीं सकते ना आड़े हो सकते एक जैसे बेटे हैं एक आसन से बेटे हैं इंतजार कर रहे हैं एक बजे का एक बजे कथा चालू हुई चार बज़ आईगी चब आप देखना पास साड़े-पांच बज़ आकर आठेड में 24 घंट श्री है ने कर रहे हैं हमने दरशन करा सन्तों का दरशन करते हैं कई कि अ अ का लूтव आकड़ा-खŢ़र्यों साधू का दरशन करते हैं तक हम करते हैं यह भी अध़ू से कम नहीं यह साधू और सन्यासी जो बेट नहीं बेटकर भगवान शिव का गु इत्ते बेठेओ लाखों में यह कईयों के पत्राएं और यह पत्रों और भी पड़ें विच्छा शुरू बात हैं कईयों क्या आप भी कता सुन रहे हैं यह भी कता सुन रहे हैं दो अंतर इसके अंतरगत में एक अंतर का विशे ज्ञान रखना जित्ती देर सुनना है दिल से सुनना घर से चलो तो कहकर आना मुझे शुमापुरान की कता सुनने जाना है मैं आराम से जहां जगा मिल जाएगी माँ सुनूंगी और भगवान की अवीरल भक्ती को धारण करूंगी मुझे मालूम है साथ दिन अगर मैंने कथा का रिस्पान कर लिया तो मेरा महादेव मेरी जरूर सुनेगा ये निश्ची पहर मुझे कथा सुने मुझे दूसरे की वेता नहीं सुनना मुझे कथा सुन मुझे अविरल भक्ती को धारण करना मुझे परमात्मा का भजन दारण करना और जब तक वो नहीं चाहेगा तब तक आपको आनंद की अनुभूती नहीं हो सकती कहीं किर्पा कहीं मा ताप्ती की किर्पा और कहीं मा नरवदाजी की किर्पा और कहीं मेरे भोले नरवदाजी की करुणा हुई है तो बेतुल में ये शुमहा पुरान की कथा मिली है नहीं तो बाबा की कहीं योग संजो और वो भी कथा कोई आज की नहीं है बेतुल की कथा की अभी इनको एक साल में मिल गई और कथा की बुकिंग हो गई आप पूछना इन परिवार से दो साल पहले की कथा बुकिंग है और दो वर्ष पहले ये कथा बुक होई थी तब जाकर अब उस समय पर जो कथा का सुरूप था उस साथ से इनने वेवस्था के नुसार चले फिर कथा का सुरूप बढ़ता गया लाकों में भीड आने लगी फिर वेवस्था बड़ी तो धीरे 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 कहीं कहीं शिव ने समाल लिया संकर के रूप में पूरे बेतुलवास्यों ने समाल लिया और इसका था का आनन दो शिव करपास शंकर वगान की उधार्ता बिना नहीं हो सकते शिव कथा करें देवराज भ्रहम्मन का पेट भरने का जबाबदरी भोलेनाज जी की है आपकी और हमारी पेट भरने की जबाबदरी भोलेनाज जी की हमारे परिवार का भरण पोशन करने की जवाबदारी हमारे भोले नाजी की है पर तुम वेश्या का संग पकड़ लो और वेश्या को तुम यहां से लेजा लेजा कर देना चलू कर दो तो वो जवाबदारी मेरे भोले नाजी की नहीं है पूरा सुखमा है तुमारा परिवार चल रहा है अच्छे से तुमारे परिवार का गुजारा चल रहा है और तुमारे परिवार के गुजारा चलते चलते जब तुमारे परिवार में कहीं ना कहीं धन के चक्कर में अगर द्वेश हो रहा है धन के चकर में अगर लड़ाई हो रोक लिया जरूर हमारा धन कहीं गलत जगा पर लग रहा है और जिसकिया धन आते जा रहा है आते जा रहा है समझ लेना हमारे परिवार में सब लोग भजन करने वाले हैं सब में प्रेम बहुत है इसने बहुत है इसलिए मालिक भी देने में कमी नहीं रख रहा मेरा भोले ना जब कहीं धन की कमी दिखे जब कहीं संपदा की कमी दिखे जब कहीं तुम्हें लगे कि धन कम हो रहा है हमारा पैसा हमको कहीं न कहीं कम दिखरा वे पार कम हो गया कमाई कम हो गई तो समझ लो कि कुछ ना कुछ वो पैसा गलत जगा पर जाना चालू वो धन गलत जगा पर जा रहा है पहचानो गाय, लच्छमी और बेटी गोमाता, लच्छमी और बेटी ये तीन जब गलत जगा पर जाती है तो देने वाले को रोना पड़ता है गाय, तुमने ब्राह्मन को दी कोई दादा जी चले गए, दादी जी चली गए, कोई डोकरा डोकरी निपड़ गिया और तुमने दे दी ब्राह्मान को ब्राह्मन लेकर गए गोमाता को जब तक गोमाता ने दूद दिया उसको समाल कर रखे फिर बाद में मालूम पड़े वो गाय तीसरे को दे दी तीसरे से चोते को गई, चोते से पाच्वे को गई वो बाद में गाय कसाई के हाथ में पहुँच गई गउमाता जब कसाई के हाथ में पहुची और कटते समय जब रोती है तो बद्वा देती है वो बद्वा ना ब्राह्मन को लगती है ना किसी दूसरे को लगती है जिसने संकल्प छोड़ा था गउदान का वो बद्वा उसको लगती है कि तूने मुझे दान दिया था तो मैं गलत जगा कैसे पहुच गई उसी तरह गउदान जिसने दिया उस दान करने वाले को रोना पड़ता है और कन्या दान जिसने दिया और बेटी अगर किसी गलत लड़के के चक्कर में फस गई और तुमने कहा दिया साब हमने तो जमाई अच्छा देखा था और बेटी को दुख है बेटी को कस्त है तो उसको भी रोना पड़ता कन्या दान करने वाले को रोना पड़ता दो कन्यादान वाले कितने रोएं हैं जरह विचार करिए इस ताप्तिश्य महापुरान का था एक दक्ष प्रजापति और दूसरे नंबर पर थे विश्व करमाज दो कन्यादान करने वाले कितने रोएं ये ताप्तिश्य महापुरान प्रारम हो गई यहां से दो कन्यादान वाले कितने रोएं हैं अगर उन रोने वालों का समर्ण करा जाए तो एक है दक्ष प्रजापति और दूसरे हैं विश्व करमाज भगवान विश्व कर्मा और प्रजापती दक्ष ये जो जितने रोएं हैं इनके बराबर कन्यादान करने वाला क्यों दक्ष प्रजापती को रोना इस बात काया मैंने बेटियों का भी वहा करा मैंने अपनी बेटि का भी वहा ये चंदर देओ के साथ में करा और चंदर मेरी केवल एक बेटि को चाहता है और बाकी की बेटियों का अपमान करता है सारी बेटियां दक्ष प्रजापती के सामने आकर खड़ी हो गए पिता जी एक बेटी ने भी दक्ष प्रजापती से ये नहीं कहा कि हमको दुख है बस बेटि आकर खड़ी हुई और दक्ष प्रजापती की आँख में आसू भरे थे एक बेटी और बाप का अटेच्मेंट है ये बेटी और बाप का हरदय है ये बेटी और बाप का इसने है ये बेटी और बाप का प्रेम है ये बेटी और बाप का इसने है बाप अपनी बेटी का किवल चेहरा देखकर पैचान जाता है कि मेरी बेटी को क्या तकलीब है बेटा मा को प्री होता है और बेटी जम के बोलो जराद बाप को प्री होती है पिता को प्री होती है उसके पापा को प्री होती है कि मेरी बेटी है और मेरा पापा पिता माई के का मतलब मालूम होता है सबको बोलो री बेतुल वाली जी जी और जित्ते बेतुल के जी जाएं वो भी बोलो मायके का मतलम अलम है जहाँ पर जाने पर माँ और माया दोनों मेरी हो वो मायका कहलाता है मायके में जाने के बाद देटी के दे पापा ऐसा तो पक्थर की रखिल मेरी छोरी ने कहा है अब तो इसा करूंगा ही सरी मा मेरी माता ने जो कहा है मैं उसके नुसर करूँगा जहां पर मा और माया दोनों मेरी है वो माय का है साधी हो गई दूसरी जगा चली गई सुस्राल फिर भी जब वो माय के में आये तो उसको लगना चाहिए कि जी जी तुमारा ही है सब कुछ अलमारी खोल दो साड़ी निकाल दो लोग पैन लो पर तुमारे अलमारी खोल दो और साड़ी निकाल दो पैन लो ये तो बहुत दूर की बात हो गई रही मेरी बेतुल वाली हो बहुत दूर की हो गई तुम्हारे कमरे में आकर अगर तुमारी नननन बेड़ जाए तो भावी का मू बगो न हो जाए तुरंद भावी का मू बगो न, ये जी जीमें अकल नहीं क्या पतनी न dependence का, भावी ने अपने भाव पती से का तुम्हारी बेहन में अकल नहीं के रखती भर भी जब देखो जब मेरे कमरे में आकर बेड़ जाती है भाई को कहना चाहिए ये सब उसका है कुछ नहीं मांगा उसने गर से जब गई थी पिता ने कन्यादान में जो दे दिया एक फिरीज साथ हजार की अल्मारी बासिंग मसीन मिकसर भी ऐसा दिया जिसमें मुमफली का दाना भी निपिसा आया ये सब जो दिया था थोड़ा वो समान और देकर एक बार में बिदा कर दिया था बस उस दिन लगा कि ये सब कुछ नहीं है पर भाई को बोलना चाहिए कि तु बेहन से इतना मचिड ये सब कुछ उसी का है खुशी खुशी सब छोड़ कर सुस्राल चलिए सब छोड़ कर गई सब छोड़ दिया दक्ष प्रजापती को मालू मैं मेरी बेटी को दुख क्या है पर मेरी बेटियां मुझे तो कहें कि मुझे तकलीफ ही है विश्व करमा जी को मालू मैं कि मेरी बेटी को संग्या को दुख क्या है पर संग्या एक बार तुम उसे कहें कि पिता जी दुख ही है संग्या कौन सूर्य नरण भगवान की पत्म विश्व करमा जी को मालू मैं मेरी बेटी संग्या को दुख है और तक्षे प्रजापती को मालू मैं कि मेरी बेटियों को दुख है पर मुझे कहें तो सरी कई बार बेटियां बोल नहीं पाती और बेटियों को बोलना चाहिए बेटियों को कह देना चाहिए और पिता का प्रेम किसको कह सकते है पिता की करूना किसको कह सकते है वो दिल्ली में जो श्रद्धा के पेतिस तुकडे हुए किसी को ग्यात नहीं था केवले पिता का दिल का जोड़ गया और पिता ने सोचा बहुत दिन से शर्दा की खबर नहीं आई पिता उसी समय दिल्ली पहुझ गया फिर उसने ढूंदना चालू करा जब कुछ धात नहीं लगा तब फिर पुलिस पर शासन के पास गया तब जाकर खुला सा हुआ उस बाप के सामने की बेटी के पे जिस तुकड़े होगा है बाप और बेटी का अटेच्मेंट किसको कहते हैं बेटी और बाप का इसने हैं किसको कहते हैं बेटी की आँख में आसुआते हैं और बाप पहचन जाता है कि मेरी बेटी क्यों रोई है उसकी आँख में अश्रू कैसे आ गए उसके नेनों में जल कैसा आ गया इसलिए हम बार बार करते हैं फेशन और वेशन इन दो चीजों से बचने का कारे करियेगा जादा फेशन में पढ़ोगे तो भी बरबाद हो जाओगे फेशन भी तुमको बरबाद कर देगा और वेशन भी तुमको बरबाद कर देगा एक जरासा कहीं धुम्रपान कर लिया कहीं तंबाकू खा लिया कहीं मद्रापान कर लिया कहीं मानसाहर कर लिया कहीं वैश्यवर्ती कर लिया जुआ खाय लिया फेशन भी बरबात करेगा और वेशन भी बरबात कर देगा इन दोनों से बचने का प्रयास करिये जिसके घर का धन फेशन और वेशन में दोनों में जा रहे हैं चलू हो जाए समझ लो दीरे-दीरे कुछ ना कुछ गरवड़ी होना प्रारा लुकुए करो हम कभी मना नहीं करते तुम फैसन मत करो तुमारी मरजी पड़े जेसा कपड़ा पेनो अभी तो तुम यहां से भटी हुई पेनते हो तुम पूरी भटी भी पेनो तो कोई दिक्कत नहीं है और निवेदान है फैसन और वैसन में अगर तुम्हारा धन जा रहा है वैसन में मानसाहर में मद्रापान में जुआ में विर्शावरती में गदत काम में तुम्हारा धन जा रहा है तो बहुत दिन का ठीकाना तुम्हारा नहीं है और फेशन में अगर तुम ज्यादा पड़ने लगे हो तो भी तुम्हारा कोई ठी गल्टी थी एक गल्टी को अपना मानना है कि सुधारों बहुत मर्यादा से हम लोग कठा कर रहे हैं आज पहला दिन इसलिए सानुती से हमें भी देखना पड़ता है कि भगोनी के चावल कैसे हैं क्यों बात रहें जिसा ही है अज देखना पड़ता है कि चावल कैसा है हो पर चावल जोड़दार तो है जबी तो बेठने की जगा तक नी बची सब खड़ें पीछे डेर लगे हुए आपार इतना भीड है सबका प्रेम यह समझ में आता है कि आप लोगों की भक्ती बड़ी प्रबल है बाव बड़ा प्रबल है धर्दै और जो भजन का बल है यही वाबा की कृपा से आपकर कोब आनंद में रहे ना चाहिए करो अगा ऐसे फिश्व कथा करें प़गवान संकर की करुणा करें यह पित्ता पुत्री कर मुख देख कर पहिचान जाता तक्लीफ यह आ दक्ष प्रजापती को भी रोना आया अपनी बेटियों को देखकर और रिश्व कर्मा भगवान को भी रोना आया था अपनी बेटी को देखकर संग्या को देखकर आखों में जल भरा हुआ था नहिन में जल भरा हुआ दक्षे प्रजापती ने भी अपनी बेटियों से पूछ लिया था कि बात क्या है कुछ बोलोगी तुम तीन बार मेरे पास में सारी की सारी बेटिया आ चुकी है मेरी पूरी कन्या आ चुकी है पर तुम बोलती क्यों नहीं हो हुआ क्या चंदर ने कुछ कहा तुमको कुछ बोला तुमको नहीं चोटा मोटा दुख होता है ना तो ये भारत भूमी की जो मेरी बेटियां है छोटे मोटे दुख को तो सहन कर लेती है छोटी मोटी तकलीफ को सहन कर लेती है छोटे मोटे कश्ट को सहन कर लेती है भारत की बेटियां बोलती तब है जब अती हो जाती है अती जब हो जाती है तब भारत की बेटियां बोलना चालू करती है बोला कन्याउने की ये चंद्रदेऊ जो है हमारे पति जो है किवल एक रोहिनी को चाहते हैं बाकि किसी को नहीं चाहते है जो प्रसंग यहां आकर अड़ा था वो प्रसंग विश्व करमा जी के सामने आकर खड़ा हुआ था जब संग्या चोटी थी विश्व करमा जी की बेटी जब चोटी थी सूरी की तपन में खेला करती थी सूरज की क्रिने पढ़ रही और संग्या उसमें खेल रही आपका बच्चा धूप में अगर खेल रहा है तो आप के मन में करुणा आईगी की नहीं आईगी आप बोलो कि फेच छोड़ा चल अंदर हे बाबू चलो अंदर बहुत तेज गर्मी पढ़ रही है बहुत तेज धूप पढ़ रही है चलो अंदर चलो जरा इतनी धूप में नहीं जाते बार चक्कर आ जाते हैं इतनी धूप में नहीं जाते हैं सूर्य की किरण अपार पड़ रही है और वहां संग्या खेल रही है विश्व कर्मा जी की पुत्री खेल रही है विश्व कर्मा जी की धरम पत्नी ने आवाज लगाया संग्या ए संग्या इदर आओ संग्या आने को तैयार रही खेलती रही तब विश्व कर्मा जी ने उसको पकड़ा पकड़ कर अपने कक्छ में लेकर आए विश्व कर्मा जी ने का संग्या इतना तपन हो रहा है इतना धूप पढ़ रही है, इतनी गर्मी पढ़ रही है, इतना सूरी के किरणे पढ़ रही है, और तुम उस सूरी के किरणों में खेल रही है, विश्व करमा जी ने अपनी धरम पतनी से कहा, मुझे लगता है, हमारी बेटी को सूरी के किरणे अच्छी लगती है, इसलिए किरणों में सूरी की तप तपाती हुई किरण के अंतर कर धूप मैं हमरी बेटी चली जाता है दीरे दीरे बेटी बड़ी हो गए संग्या बड़ी हुई जब संग्या बड़ी हुई तब उनका विवाह का मन में भावा आया तब संग्या को लेकर विश्व कर्मा जी पूरे ब्रमांड में घूम रहे हाती पर बिठा कर कि मेरी बेटी को मैं ब्याना चाता हूँ और इसके लायक जो वर होगा मैं उससे विवा करूँगा आपसे भी निवेदा ने अगर तुमारी बेटी पड़ी लिखी है तो उससे दुगना पड़ा लिखा उसका वर होना चाहिए तुमारी बेटी विद्वान है तो उससे दुगना विद्वान उसका वर होना चाहिए रामचित मानस तक में वर्णन आया है कि सीता मैया की विद्वत्ता से दुगना विद्वान रामजी को ढूंडा गया था सीता जी ने उल्टे हाथ से धनुस को उठाया था मात्र छे वर्ष की आईू में और जनक जी ने मन मैं संकल्ब ले लिया था कि इसका पती वो होगा जो सीधे हाथ से धनुस को उठा कर चड़ा कर तोड़ देगा बेटी उससे बिहा दूंगा सीता छे वर्ष की आईयू में अगर धनुस को उठा सकती है तो इसका पती वो हो जो इस धनुस को उठा कर तोड़ दे तो बेटी को भी आउना अब विद्वत्ता देखी गई विद्वान पद देखा गया कि सीता से दुगना विद्वान उनका पती राम होना चाहिए उसी तरह विद्वत्ता यहां देखी जाती है कि विश्व करमा जी ने विचार करा कि मेरी बेटी का विवहा किसके साथ करूँ कोई अच्छा लड़का डूंड लेता हूँ इससे विद्वान होना चाहिए अब मेरी बेटी इतनी धूप में सूरी की किरनों में तप करती है सूरी की किरनों में बेटी रहती है तो इसका पती वो होना चाहिए जो इस सूरी की किरन से भी जादा तप में लीन हो तब हाती पर बिठा कर विश्व करमा जी अपनी बेटी को लेकर गए और जब विश्व करमा जी हाती पर बिठा कर अपनी बेटी को लेकर जाते हैं और हाती पर बिठा कर बेटी को लेकर सब जगा पर गए जाने के बाद अंत में सूरी देउता के पास में गए तब संग्या ने सूर्य को देखा और सूर्य ने संग्या को देखा तब सूर्य देवता ने कह दिया कि मैं आपकी बेटी से विवाह करना चाहता क्या आपकी बेटी से मैं विवाह कर सकता है संग्या ने पिता जी की और देखा और पिता जी की और देखकर पिता जी ने कहा संग्या ये सूर्य नरैन आपसे विवाह करना चाहते हैं आप विवाह को तयारो संग्या करती है मेरे पिता ने मुझे पाल पोस कर बढ़ा करा मेरे पिता ने मुझे आज इतनी उम्र दी है मेरे पिता ने मुझे अपनी गोदी में विठा कर मुझे रोटी का निवाला खिलाया है मेरे पिता ने मुझे वस्त आबूशन से सजाया है मेरे पिता ने मुझे विध्याद्यन कराया है मेरे पिता विश्व कर्मा जहां चाहें बेटी का विवा कर सकते हैं मैं मना नहीं करूँगी ये संग्या के शब्द आपकी भी जिंदगी में आना चाहिए हम पहले भी कथा में कहयाज फिर कहते हैं केवल एक बेटी ऐसी होती है जो पिता को स्वर्ग पहुचा सकती है एक बेटी ही ऐसी होती है जो पिता को चौरानवे तरह के नरक में डाल सकती है जिस पिता के घर में बेटी का जनम होता है जिस घर में बेटी जनम लेती है वो बेटी अपने पिता को कन्यादान का मुखा आवश्च दे कन्यादाने के साथ दान होता है कि माता और पिता चुरान वे नरक में ना पढ़कर सीधे बेकुंठा में चले जाते हैं के वले कन्यादान करने पर के वले कन्यादान करने पर और जिस पिता की बेटी अपने पिता को कन्यादान का मुखा नहीं देती और जो उसके मन में आता है कि नहीं मैं तो पड़ती थी मैं एजुकेटे मैंने तो इतनी पड़ाई करी मैंने तो कोई ऐसे ही मैं अच्छी नौकरी करती हूँ तो मैं उसको ज़्यादा चाहती हूँ और मैं पिता के अनुसार शादी नहीं करूँगी मैं तो उससे करूँगी और पिता ने समझाया वो अच्छा नहीं है देख हाती के दांत दिखावे के अलग होते हैं और अंदर के चवाने के बोलो बोलो रे बेतुल वालो अलग होते हैं दिखावे का दाथ अलग होता है और चवाने का दाथ अलग होता है ऐसे कई लोग हैं जो तुमारे सामने आएंगे गाड़ी का हारन बजाएंगे तुमको गाड़ी पे विठाएंगे चाउमीन खिलाने ले जाएंगे पानी पता से खिलाने ले जाएंगे होटल ले जाएंगे इमानदारी से देखा जाए तो गाड़ी भी इनकी नी होती और पेट्रोल भी इनका नी होता, वो तो सुधरने आजाती तो लेकर चले वो तो सुधरने आई थी तो इनने का चलो दो मिल्ट उसी को गुबालाऊं, बेवकुब बनाऊंगा गाड़ी दिखाऊंगा चाउमिन खिलाऊंगा और किसी को अपना बना लूँगा थोड़े दिन बाद ऐसी 35 तुकड़े दिल्ली में होगा ऐसे हैं अब इसमें चतूरता तुमारी होना चाहिए चाउमिन खालो मना नहीं पर साधी तो मेरा पिता कहेगा उसी से करूँगी कन्यादान का मोका मेरे अपने बाबूल को अपने पिता को दूँगी ये अपने भीतर का संकल्प होना चाहिए कि मैं कन्यादान का मोका मेरे पिता को दूँगी मेरा भाई धले मेरे माबाब की सेवा करे चाहिए नी करे भाई जीते जी माबाब को सेवा करके बेकुन्ट भेजे ना भेजे मेरा भाई पिंडदान करे ना करे मेरा भाई कुछ दान दे ना दे पर में जीते जी अपने पि पिता को बेकुंत भेज देती है फिर हमारा सनातन धर्म हमारा हिंदू धर्म हमारा सनातन धर्म करता है कि पहले के जमाने में पिता और माता तीरत भी जब जाते थे जब कन्या की अरे बोलो बोलो जरा साधी कर देते थे उसका मतलब यह होता था तीरत जाने का की मतलब अब ब पेकुंट चले आपने को कोई मतलब भी बस बेटी का दिया तो छोड़ा हुन भिनक जाते थे यह जो बेटे होते थे नहीं यह बहुत बुरा लगता था इनको बेटी का कन्यादान हो गया और तुम तीरत चल दिया तुम कहते हैं बेटी की साधी हो जा और तीर्थ हो गया हम क्या कापती में भेकिया है हम भी तो है पिता और माता को भी मालूम है बेटी की साधी हो गई तो समझ लो तीर्थ हो गया और बेटा की साधी हो गई और जगदंबा घर में आ गई तो बेकुंत जैसा घर भी सुबेरे साम देवी की आरती की आवाज आईगी सुबेरे साम एक ही आरती चलेगी अम्बे तू है जग दम्बे काली जय हो बेतुलव अगाँ में लड़ाई होती है वास्तों में बहुत आनंद की लड़ाई होती है कभी कभी उनको तुन देखना इधार से कमरे में से सास निकल गलेए मैं तरसे पेली किया था फिर इतने में बहु चिलाती आएगी मैं तो अपना माई का जा रही तुम्हार से परेसान हो गई इतने में पती उदर से केगा पाउ फड़ना भी जाएगा ये मंदिर में जो गंटा तंका ना बीच में बस वो इस्थिती जीजाओं की है वो इस्थिती बिचारा ये कुछ बोले तो गंटा बजे ये कुछ बोले तो गंटा बजे परेसान है थोड़ा नियमता में आनंद में सुख में कन्यादान का मुका देव अपने माता पिता को जीवन सार्तक होगा कहा संग्या से विश्व कर्मा जी ने कहा बेटी सूरी नराइन भगवान मांग रहे हैं आपको कन्यादान कर दू संग्या ने कहा जहां मेरा पिता चाहे वहां कन्यादान कर दू सूरी देवता ने कहा संग्या मैं शादी तो तुम से करना चाहता हूँ विश्व करमा जी भी राजी है आप भी राजी हो पर एक बात कहना चाहता हूँ मेरे तप को क्या तुम सहन कर सकती हो कितनी तेज किरण है मेरी कितना परकाश है मेरा कितनी तपन है मुझे मैं क्या तुम उस स्तपन को सह सकती हो संग्या ने कहा कि जिस घर के संसकार अच्छे होते हैं उस घर में बेटी यह सीख कर जाती है कि अगर सुस्रान में दुख g भी मिलेगा तो थोड़ा सहन करना है दोड़ दोड़ कर माई के नहीं आना है ये संसकार बोलते हैं ये संसकार करते हैं विबा पक्का हुए संग्या की साधी भी हो गई सूरी नरैन भगवान से क्या जोरदार विबा हुआ खोब जोरदार अब जैसे दक्ष प्रजापती के पास में दक्ष प्रजापती की बेटी आई थी उसी तरह संग्या एक दिन अपने पिता के पास में आ गई संग्या आई पिता के पास और जाओ अपने पिता के पास दिल से जाओ एक बेटी जैसे अपने पिता के पास में जाती है एक बेटा जैसे अपने पिता के पास में जाता है शिव महापुरान की कथा करती है संसार का प्रतेक मनुष्य शिव को पिता मान कर उसके पास में जाया करे और अपने दिल की बात अपने देव अधिदेव महादेव से आपने दिल की बात कर को के लिए संपून ब्रह्मान के लिए शिव जी पर चड़ाया गया एक लोटे का जुन महत्व है वो जीवन का सुक है जीवन का एक आनन्द है भक्ति करो भजन करो इस्मरण करो भगवान पर आश्शिल्थो करो पाप करो तो ये सोच कर करना जब जब तुमारा मन पड़ेना पाप करने का तो एक बार किसी दोवी का घर देखिया दोवी के घर में क्या होता कपड़े को कूट दे कूटे की ने कूटे दोवी बरावर दुनिया में कोई गुरू नहीं हो सकता कितना ग्यान देता है उसके बरावर दुनिया में कोई ग्यान नहीं दे सकता जितना हमें धोबी से ग्यान पराप्त होता है ओ तो कहीं कहीं के लोगों ने कहीं इस जात के व्यक्ति को कहीं उस जात के व्यक्ति को या समाज के व्यक्ति को छोटा बता दिया पर हमारा सास्तर कभी किसी समाज को किसी वर्ण को किसी धर्म को हमारा समाच कभी छोटा नहीं बताता हमारा सनातन धर्म कभी छोटा नहीं बताता यहां तक हमारा सास्र करता है गुरू धोवी शिश कपड़ा साबुन सिर्जनहाग और सत्संग सिला से धोईये निक से रंग भापा यहां तक कहा है गुरू धोवी के समान होना चाहिए जो कर दोभाओ वहां जाएं और जाकर देखना कैसे कपड़ को धो दोता है क्योंकि कपड़ा गंडा हो इसलिए उसको साथ करने के लिए दोभी ने उसको चितों में विंगो कर रखा गरम गरम बढ़्सकूर हएं को पकाया निकाला फिर प्रकूटना चलू करा, फिर पानी में डाला, फिर पूटा, फिर बाल्टी में पटका, साबुन में पटका, सार्फ में पटका, तो भी नहीं हुआ तो मोगरी लाया, वो लकडी की, हत्ता पकड़कर फिर पूटा उसको, तो भी नहीं हुआ, फिर उस पे रगड दिया कुछ स गामान जिससे वो साफ हो जाए, किलिन हो जाए, एकदम साफ हो जाए, फिर इसको रखड़ा, फिर पतका पान लए पिर सामून में गलाया, भटी में गरम किया तब पचीट पचीट के पचीट पचीट के आखिर गंदे कपड़े को उसने साफ कर दे बाप करो तो तुम भी याद रखना कि उपर भी एक दोवी घाट लगा है नीचे कपड़ा गंदा होता है तो दोवी दोधो के साफ कर देता है और कपड़े की दसा देख लेना कैसा फूटता है पचीटता है गलाएगा या दोवी के आनिये जाओ तो तुमारी बासिंग मसीन में देख लेना वह से सरव डाल डाल कर तुम्हें हिलाती देंगे हिलाती देंगे फिर देखेंगे सापनी हुआ तो बात्रूम में ले जाके फिर परचित फिर बापीस वासिंग मसीन में ले जाकर फिर इलाते डाले भी बस उपर भी लगी एक वासिंग मसी में देख लिया इसने खोब गलत काम किया खोब चोरी करी खोब निंदा करी खोब मदिरा पानमान सहार वेश्यवरती जुआं खोब गलत गलत काम करें लोगों को तकलीब पे तकलीब दी भगवान ने भी कह दिया आंदो इस कपड़े को उपर आंदो दोएंगे जम के अलग अलग बाल्टी में दोया इसलिए सास्त कता चुरानवे तरह के नरक हैं हर बाल्टी में हलक तरह का सरफ गलाया अलग अलग सरफों में डाल डाल के दोया गया जब पाप करो जब गलत काम करो जब तुम गलत काम के लिए जाओ तो सोच लेना कि दुलना किता है कपड़ा अगर गंदा हो गया तो धो भी धोएगा और अगर ये शरीर ये चित्त यात्मा यम्मन गंदा हो गया तो फिर वो परमात्मा धोएगा समझ लो समझो ज़रा शिब कता कर दो संग्या देवी पती के साथ में निवास करने लगी मैं रह रही है पती के साथ जिस समझ संग्या देवी का विवा हुआ था उस समझ सुन्दर जल वरष्टी का समझ था तो सूरी की तपन नहीं मालूम पड़ी गर्ब से एक बेटे मनू ने जन्म ले लिया संग्या देवी का दूसरा गर्ब था और तेज सूरी की करने गर्मी का समय परचंड सूरी की करने था आवाज लगाया सूरी नरेन भगवान ने संग्या ओ संग्या ओ संग्या ओ संग्या ओ संग्या आवाज लगाया सूरी नरेन भगवान ने संग्या देवी पती के पास आना चाहती है पर सूरी की किरण इतनी प्रबल थी कि संग्या की आँखे बंद होने ले पती को कुरोदाया अभी तो मुँआरे नजदीक में थी और आज हम आपको बुला रहे हैं और आपके नेतर बंदे संग्या कि आप अपने पती से नेतर तक नहीं मिला पा रही है आपका तेज आपका तप आपके किरणों का तेज इतना प्रबल है कि मैं आपसे नए नहीं मिला पा रहे हैं भगवान के सामने संग्या देवी ने अपने दोनों नेतरों को हातों से ढख रखा है गर्ब में जो संतान है जो विराजमान है नेतरों से नेतरों को बंद कर रखा है हातों से ढख रखा है तो सूर्य नरेण भगवान को थोड़ा सा कुरोध आ गया कि अपने पती के सामने खड़ी होकर भी अगर तुम नेत्र बंद कर रखो तो ये सुष्टता नहीं है तुमारी जो संतान होगी संग्या देगे काल दंद को धारण करने वाली हो दो संतान संग्या देवी के गर्व से समय पर प्रगठ हुई एक यम दूसरी यमना एक यम दूसरी यमना मनू पहले हो चुके अब इतना तेज बल भगवान का देखर रही है संग्या भगवान विश्व करमा जी के पास में चली है ये कथा भगवान शिव के हाथ में जो तरशूल रहता है दुनिया के लोग चानते हैं कि शिव जी के हाथ में तरशूल है पर दुनिया के लोगों को ये नहीं मालूम कि ये तरशूल आया कहां से है इस तरशूल को बनाने वाला कोन है इस तरशूल को लाने वाला कोन है ये तरशूल आया कहां से भगवान नरैन के पास में भगवान शिव का जो सुधर्शन चक्र है वो आया कहां से उसको लाने वाला कोन है यमराज के पास में जो कालदंड है वो कालदंड आया कहां से उसको लाने वाला कोन है संग्या देवी दोड़ती हुई अपने पिता के पास में आ गई पिता जी पिता जी पिता जी बेटी मौन थी चुप उसके मुख से कोई शब्द नहीं निकल रहा था वो एकदम मौन हो गई चुप हो गई इस्थीर हो गई मौन चुप इस्थीर पिता विश्व कर्मा ने ध्यान दिया मेरी बेटी क्यों चुप बेटी आखिर कारण क्या क्या कारण हो शरीर पर चोट लगे तो वो नजर आ सकती है पर मन में आत्मा को जब चोट लगती है तो वो नजर नहीं आती वो अंदर से घात करती जाती है घात कर रहे है बाहर की चोट देख सकते हो पर भीतर की चोट नहीं देख सकते है यहाँ पर कई कई लोग ऐसे बेटे हुए हैं कई लोग कते हैं कि स्यूप उरांट सुनने आए हम करें स्यूप उरांट सुनने नहीं आए भीतर से कोई घात लगा होगा अंदर से कोई तो शंकर वगवान की कथा में जाकर बिठा होगा शू पर भरोसा करकर की मैं कथा सुनूंगा मेरे भीतर की चोड समाप्त हो जाएगी मेरे भीतर का कोई सुक मुझे प्राप्त हो जाएगा यह यह भीतर का भावा एक पत्र में किसी ने लिखा है कि गुर जी हमने बिमला बोबड़े मुलताई की निवासी हूँ कहीं बेटी है क्या कहीं बेटी हो तो हाथ लहिएगा कहीं बेटी हो तो हाथ ज़रूरि लहिएगा अच्छा इधर रहें क्या ठीक है दोनों हाथ लह दोबड़े मुलताई की निवासी हूँ गुर्देव बेटे की शादी को चार साल हो गए थे मैंने सभी डाक्टरों से इलाज करवाया पर डाक्टरों ने एक ही शब्द कहा था कि इनके संतान का सुख नहीं हो सकता कुछ प्रॉबलम के कारण दो बार आई वी आई कराया पर वो भी सकसेज नहीं हुआ आकरी में ये म मान लिया था कि संतान नहीं होगी पर एक कथा में आपका स्मर्ण करा एक बार मोबाइल पर कथा सुन ली और उसमें आकड़े की जड़का प्रियोग और पशुपति व्रत का महत को बताया बाबा की गुरु अधिव किर्पा हो गई मैं शिवजी को यहां पर प्रणाम करने के लिए आई हूँ नमन करने के लिए आई हूँ भगवान शंकर को नमन करने प्रणाम करने के लिए आई हूँ कि बाबा ने मेरी बहु की जोली भर दी और उसका छटा महीना चल रहा है मैं बाबा को धन्य बार देने आए शिव बैठिए बहन बैठिए शिव पुरान कर र आप मोन होकर भी अगर भगवान की भक्ती में बेठे हैं तो कई लोग ऐसे आते हैं शिव कठा में शिव पुराण में कि ये बाहर का घाव तो दिख सकता है पर भीतर का घाव नहीं दिखता है वो किस भाव से आया, कैसे आया, क्यों बेठा है इस उपुरान में आकर, भगवान की भक्ती को कैसे धारण कर रहा, किसे लिए पहुचा है, आप में भी कई लोग ऐसे होंगे, जो भगवान शिव से कुछ ना कुछ मन से कहने के लिए आये होंगे, कि बाबा, सब दुख काट दिन से कुछ ना कुछ कहने के लिए है, शिव महापुरान की कथा करती है, आप अगर एक छण भी भगवान के पास में जाकर बेटे हो, भले आपने कुछ कहा नहीं, पर शिव उसको स्विकार कर लेते हैं, अभी बड़ोद्रा की कथा में कहा था, कि सरस्वती जी को भगवान संकर ने ग्यान दिया, और सरस्वती जी ने शिव जी से कहा कि मैं क्या आपको गुरु मन पर में दूँ, मैं आपको क्या गुरु दिच्छा में दूँ, आप बताओ कि गुरु दिच्छा में मैं आपको दूँ क्या, संकर भगवान ने कहा किव पूछ ना बोले पर उसके हिर्दय की बात तुम मुझे बता देना बस इतनी करपा करना आप जाकर बेठे हो शिव को मालूम है कि क्यों आया है क्यों पहुंचे किसलिया आया है जोली ही मेरी तंग है तेरे यहां कमी नहीं तेरी करपा से हूँ यहां यह तेरी दया यह तेरी उधारता यह तेरी करपा है यह तेरी करुणा है समय समय पर शुगर और बीपी दोनों टेस्ट कराते रहना चाहिए उसी तरह समय समय पर शिव महापुराण में आते रहना चाहिए शुगर और बीपी समय समय पर टेस्ट कराते रहोगे तो तुम्हारा स्वास्थ का तुमको इस्मर्ण रहेगा समय समय पर्शु महापुराण में आते रहोगे तो तुम्हे भी परमात्मा के द्वार जाने का इस्मर्ण बना रहेगा कि मुझे उस परमात्मा से मिलना है मुझे उसके करीब जाना है मुझे उसके नज़्दीत जा जा उसके पास तक पहुँच महराज संग्य आई बिश्व कर्मा जी के पास में पहुँची पिता जी ने देखा संग्या कुछ नहीं बोल रही है चुप है मोन घर का बेटा बेटी अगर मोन है घर के माता पिता अगर मोन है घर के भाईया भावी अगर मोन है घर के नननन्दोई अगर मोन है घर का कोई व्यक्ति साथ ससुर अगर मोन है तो दूसरे को पूछ लेना चाहिए आप चुप क्यों दिखरे हैं यो मम्मी मा क्या बात है आज आप मोन हो, पिता जी आज आप बोलने ही जाए, भैया आज आपके मुख पर वानी नहीं, शब्द नहीं, दीदी, आज क्या बात है जो आप मोन हो, क्या हुआ, जो आपको ऐसा लग रहा है कि आप चुप बेठे हुए कारण किया है, कारण को तो बता है, अच्छा कथा म में कोई मोन होकर बेठा है, तो यहां मत पूछना कि क्यों चुप बेठी है, नहीं तो तुम यहीं चालू हो जाओ, यहां तो चुपी रहो तो अच्छा है, भगबत भजन को वैसे तो देखा बेतुल में अभी कथा में, आज जब कथा चालू ही, जब से अभी तक यह यही भगवान शिव के पती आपका प्रवल विश्वास, दड़ता और भरोसा यही होना चाहिए, विश्वास, संग्या, तुम मून क्यों है, तेरे चुप रहने का कारण क्या है, तुचुप क्यों है, क्या कारण है कि तुचुप है, संग्या ने कहा, पिता जी बस मेरे मन की एक बात है, अभी तक तो नी के पाईयों पर आज मैं आप से कहना चाहती हूँ, आज आपके सामने निवेदन करना चाहती हूँ, कुछ बोलना चाहती हूँ, बोल संग्या, संग्या ने कहा, पिता जी, मेरे पती सूर्य नरायन का तेज बहुत प्रबल इस कारण मैं उनके सामने जाकर खड़ी नहीं हो पाई तो उन्होंने मुझे श्राब दे दिया पती और पत्नी इन दोनों से एक निवेदन है तुम जगड़ा बहुत करो पर मुख से कभी ऐसा शब्द मत बोल जाना कि वो शब्द तुमारे मरते दम तक वो शब्द तुमारे हिर्दय से बाहरी न निकले ऐसा शब्द मत बोल जाना शनी महराज की धरम पत्नी ने और शनी महराज के बीच में जो जगड़ा हुआ एक शब्द शनी महराज की धरम पत्नी के मुख से इसा निकल गया हो मना नहीं अब शब्द बोले मना नहीं पर ऐसा कोई शब्द मत बोल जाना कि वो जिंदगी बर फिर्दय से निकले एसा शब्द कभी मत बोलना जिंदगी में कि वो शब्द बहार ही नहीं निकलता बार बार लेकर याद जाए कि मेरी पत्नी ने मुझे को ये बोला था मेरे पती ने मुझे ये बोला था आखरी तक भी वो शब्द याद जाते हैं कि जब जब या लड़ाई होती है तब तब वो शब्द निकल जाता है लड़ाई हुई और वो शब्द निकला है मेरे को सब मालूम है तुमने पहले क्या बोला मेरे से तो बोलना ही मती वो शब्द बार बार यादा था ऐसा कोई शब्द अपनी जिंदगी में सामने ना आ जा शनी महराज की धरम पत्नी ने केबल एक सब्द कह दिया था तुमने मुझे अच्छे से देखा नहीं मैं शराब देती हूँ शनी महराज आपको आप जगर अपनी पत्नी को सही से नहीं देखता है तो मैं तुम्हें शराब देती हूँ कि तुम्हारी दृष्टी का दोस हो जाए तुम जिस पर दृष्टी दो वो नश्ट हो जाए अब बताओ सनी महराज को ऐसा सराब दिया ऐसा सराब दिया कि सनी महराज के सामने भी अब उसकी पत्नी भी खुद नहीं पहुच सकती था बोलो सही है कि गलत है अब उन्हें क्या श्राफ दिया कि तुमारी दृष्टी जिस पे पड़े वो नश्ट हो जाए बरवाद हो जाए तुमारी दृष्टी कूद रिष्टी हो जाए ये ये श्राफ अब पत्नी जब सनी महराज के सामने जाती थी सनी महराज नीचे दृष्टी कर लेते थे पूछ लिया पत्नी ने तुम मुझे देखके नीचे दृष्टी क्यों करते हो पत्नी ने कहा सब तेरा ही दिया हुआ है सब तेरा दिया आपा तू नहीं कहा किसी पर दृष्टी दोगे और वो बस नश्ट अब अगर मैं तेरे पर दृष्टी दे दूँ तो तू मेरी पत्नी और नश्ट हो जाए मेरे कारें तो मेरा दिल दुखेगा इसलिए नीचे दृष्टी करनों तो ही अच्छा है अब अपनी पत्नी को भी सही से नहीं देख सकते हैं पत्नी को इसका दुख दूख कि मेरा पत्नी मुझे नहीं देख सकता मेरे जरासी केवले जिब्यां से मैंने क्या बोल दिया तो कभी कभी पत्नी में जगड़ा हो मना नहीं पर एसा जगड़ा मत कर लेना कि तुम उसका मूनी देख पा और वो तुम्हारा मूनी देख पाए एसा जगड़ा मत करना जगड़ो लड़ो पर आदालत तक मत जा वहीं प्रेम की लड़ाई में प्रेम की साथ में वो लड़ाई जगड़ा समात तो जाए प्रेम की लड़ाई में सबादाए अब शनी माराज को ज़्यादा दुख होगा कि उसकी पत्नी को ज़्यादा दुख होगा बोलो बोलो जराजमिल के बोलो रहे बोलो रहे बेतुल वाले सनी माराज को जादा दुख है कि उनकी पत्नी को जादा दुख है पत्नी को जादा दुख है ने कि मैंने क्या बोल दिया कैसा शब्द कह दिया कितना बड़ा श्राफ दे दिया कैसे शब्द कह दिया अब मैं भी अपने पत्ती के सामने नहीं जा सकते खड़ी नहीं हो सकता वाणी ऐसी बोलिये जो मन का आपा खोए और आज के जमाने में वाणी ऐसी बोलिये जो जम के जगड़ा खोए और उस से मत बोलिये जो तुम से तगड़ा वाणी बोलो पर इसी वाणी बोलना जिससे अपने हिर्दाई चित्त में, अपने आनंद में, अपनी बक्ती में, अपने भाव का आनंद सुख प्राप्तों हो सके बाइनि का सुख में सके महराज़ शिव कथा कर रह रहा है भगवाज शंकर का गुनगान कर रहा है पिता जी मेरे पती सूर्य नाराइन का तेज बड़ा प्रभाइब कई माताएं के थिये मेरा पती सुनता ही नहीं है अब हमारे पास ना तो कोई बेल है ना कोई हमारे पास भवूती है और ना हम तंतर जानते ना मंतर जानते अब सी और वाला महराज तो बता नहीं सकता मेरा पती सुनता ही नहीं है फिर किसी महराज के पास पोजगी मेरा पती सुनता ही नहीं है उनने कह दिया ले या ये बेल ले जा ये बभूती ले जा ये एसा कर लेना एसाब कर लेना और उनके चक्तर में पड़ गई और पती को सुधार रही है पर खुद नहीं सुधार रही है अरे जिस महराज की आ गई उस महराज को बोलना था ये बेल तू बान लेना पती को मत बाना वो तो सुधरा है बीचार अगर वो सुधरा हुआ नहीं होता तो तेर से पहले वो मेरे पास आकर कहता कि मेरी पत्नी को अच्छा कर दो पर तू आई वो नहीं आया है तू आई वो कुछ कर दो, ऐसा कुछ कर दो महराज, इसका मुँ बंद हो जाए, महराज से पूछो तो उनकी घर वाली का तो खुद ही मुँ बंद नहीं हो, भू क्या दूसरे का करें, अपना वेहवार चेंच करिए, अपने वेहवार को बदलिए, शिरी कृष्ण भगवान की मैया का नाम था यशोदा, यश ददाती इती यशोदा, दूसरे को यश दोगे तो तुमें यश मिलेगा, तुम दूसरे को अप्यश दोगे तो अप्यश मिलेगा, तुम दूसरे से मिठी वानी में बोलोगे, तो दूसरा भी तुम से मिठी वानी में बोलेगा, तुम गाली दोगे तो दूसरा भी तुमको गाली देगा तुम दिन पर चिड़ चिड़ करोगे, तो सामने वाला ब्यक्ती भी तुम पर चिड़ चिड़ करेगा तुम अच्छा दो तुमें अच्छा मिलेगा तुम मिठा दो, तुमें मिठा भीतर कपट होगा तो सामने वाला कप्टी नजर आएगा तुमारे भीतर धर्म होगा सामने वाला धर्मित नजर आएगा तुमारे भीतर चोर होगा सामने चोर नजर आएगा तुमारे भीतर कपट होगा सामने वाला कप्टी नजर आएगा तुम्हारे भीतर अच्छा होगा तो अच्छा नजर आएगा दुरियो धन को सब पूरे मिलते थे और युदिश्ठिर को सब अच्छे मिलते थे क्योंकि दृष्टी का दोश्ट अच्छा देखो अच्छा देखने का प्रयास करो यहां पर भी लोग आएंगे कथा सुनने के लिए कुछ लोग तो अच्छा देखने आएंगे माराज ने क्या कथा सुनाई क्या बोला विवस्था कैसी थी कैसे लोग आएं हैं इनको भोजन मिला की मिला पंडाल में कैसी विवस्था थी अच्छा लिखने वाला अच्छा लिखेगा अच्छा देखने वाला अच्छा च्छाटेगा और कई कई लोग ऐसे भी आएंगे जो सबसे बुराई निकलवाते रहेंगे बिचारों उनको धूप में खड़ा कर दिया बाहर लोग खड़े थे बेटने की विवस्था नहीं थी उन्होंने अपने वालों को भी ठालिया उन्हें ऐसा कर दिया बस अच्छा च्छाटो अच्छा मिले गए बुरा च्छाटोगे बुरा हमारे बेतुल की कथा है ये किसी एक बत्रा परिवार की ये पांच जजमान की कथा नहीं ये बेतुल नगर की ये धर्म नगरी की कथा ही राजनीती की कथा नहीं है ये माताप्ती की कथा है ये धर्म नगरी है बेतुल कोई साधरन नहीं इस बेतुल के आसपास में घुम कर देखना चारो तरफ संकरी शंकर मिलेंगे महादेव मिलेंगे कभी ये महादेव कभी वो महादेव कभी वो महादेव पूरे बेतुल के आसपस घुनकर दिख कराना हर जगा पर महादेव के मंदिर मिलेंगे और पूरे बेतुल में जितने रामनी के मंदिर नहीं जितने हनमान जी के मं दिर नहीं उससे जादा बेतुल के एक एक कोटले पर संकर बेठा मिलता है यह बेतुल की धरा एक अंकर और संकर की धरा है बेतुल धर्मनगरी है बेतुल यह कोई राजनीती की कथा नहीं यह धर्म की कथा है और यह केवल एक परिवार की कथा नहीं मेरे बेतुल के गोरव की कथा है कि मेरा बेतुल ये उसकी धर्मन गरीम अच्छा देखो अच्छा बाटो अच्छा लुटाओ अच्छा देने का प्रयास को आप भी जाते जाते एक किलीपिंग बना कर चले जाओ साथ हमारे बेतुल में इतने लोग आये इन से मिलो इनकी सेवा करो इनका अनंद लो और डाल दो इनriment tag के मेरा बेतुल मेरा गोरव है मेरा बेतुल मेरा अनंद है यहां की धरा मतापती की क Turkish किरपा से चलती है और कोई साधर नहीं है मता हब पंती जी के बेन भाई सुनलोगी तो तुम्हारी जिंदगी सबर जाएगी अपनी बेटी को तो जाने तो पहले जमाई कोई सुन लोगी ना तो जीवन सबर गया के वाल माता ताक्टी के पती की कता कितना сюда कितना दब कर था मत अपने ताक्ती के पती दे होता ने कितना घोर तक पाज्जारों वर्ष का, कोई साधरन तब करा?